नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज Of Planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, <clears throat> इस चैनल का उद्देश्य आप लोगों को केवल ज्योतिष की जानकारी देना ही नहीं, कुछ ऐसे मुद्दों पर, गंभीर मुद्दों पर भी आपसे बात करना इस चैनल का उद्देश्य हमारा है। दोस्तों, पश्चिम में, पश्चिमी देशों में भारत को लेकर एक व्यंग किया जाता है, भारतीयों को लेकर एक व्यंग किया जाता है, जिसे हम आपको इस छोटी सी कथा से समझाते हैं। अमेरिका की एक बहुत बड़ी कंपनी जो अपने क्षेत्र में जितने भी रेस्टोरेंट थे उनको समुद्री जीवों का मांस सप्लाई करती थी। उस कंपनी ने एक बार भारतीय मछुआरों को एक लाख केकड़ों का ऑर्डर दिया। केकड़ा एक जीव होता है जो समुद्र में रहता है, मछली की तरह का ही एक जीव होता है, नदियों में, समुद्रों में रहता है। भारतीय मछुआरों को एक लाख केकड़ों का ऑर्डर अमेरिका से मिला। अब भारतीय मछुआरों ने धीरे-धीरे करके वो केकड़े एक लाख पानी के जहाज में इकट्ठे कर दिए। इकट्ठे करने के बाद और उन केकड़ों को लेकर के जहाज अमेरिका चल पड़ा। काफी लंबा समय अमेरिका पहुँचने में लगा। अमेरिका पहुँचने के बाद जब उन केकड़ों की डिलीवरी उन्होंने अमेरिकी कंपनी के अधिकारी को दी तो भारतीय मछुआरों के मुखिया ने कहा कि मित्र, आप अपने स्टाफ के लोगों को बुलवाकर एक लाख केकड़े गिनवा लीजिए। तो अमेरिकी जो कंपनी थी उसका प्रतिनिधि बोला कि दोस्त, गिनवाने की जरूरत नहीं है, हमें पता है कि अगर आपने हिंदुस्तान से एक लाख केकड़े जहाज में इकट्ठे किए होंगे तो ये पूरे एक लाख ही होंगे।
क्यों? कि अगर कोई केकड़ा इनमें से अपनी जान बचाने के लिए टैंकी की दीवार पर ऊपर चढ़कर और भागने की कोशिश करेगा तो दूसरा केकड़ा उसकी टांग पकड़कर उसको नीचे खींच लेगा। ये बात सुनते ही भारतीय मछुआरों का जो प्रतिनिधि था, उसको हिंदुस्तान के बारे में किया गया व्यंग बहुत कष्टकारी लगा। दोस्तों, ये हमारे समाज की कड़वी सच्चाई है। यदि कोई व्यक्ति हमारा कितना भी परिचित हो और एक सभ्य व्यक्ति हो, ईमानदार व्यक्ति हो, यदि वो अपने व्यवहार और अपने कार्यकुशलता के दम पर तरक्की करता है और जीवन में आगे बढ़ता है तो उसकी तरक्की में हम लोग ये ज़रूर सोचते हैं कि इसने कोई ना कोई कोई ना कोई गलत रास्ता ज़रूर अपनाया होगा। और जिस दिन उसके बारे में किसी तरह की कोई भी उल्टी सीधी बात हमें सुनने को मिलती है तो हमें विश्वास हो जाता है कि हमारा सोचना सही था। इतनी जल्दी ये आदमी इतनी तरक्की कैसे कर सकता है? और हम भी उसकी टांग खींचने में लग जाते हैं। दोस्तों, हमारा ये रवैया हमारे लिए ही कितना नुकसान दे रहा है, इसकी जानकारी हमें अभी नहीं है। आने वाले समय में, आने वाले 30 से 40 सालों में 50 सालों में हमको इस बात की बड़ी अच्छे से जानकारी हो जाएगी। हमें स्पष्ट तौर पर किसी भी व्यक्ति का नाम लेकर, किसी की तरफ़ इशारा करके ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि हम किसके बारे में और क्या बात कर रहे हैं। हमारी छोटी सी इस घटना से आपको सारी बात समझ में आ गई होगी कि हिंदुस्तानियों को लेकर बाहर के लोगों की क्या राय है। दोस्तों, हम लोग जीवन में आगे तभी बढ़ सकते हैं, तभी तरक्की कर सकते हैं जब हम अपने से ऊपर वालों का सहयोग करें और हमसे नीचे वाले हमारा सहयोग करें। एक दूसरे के सहयोग के बिना जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती।
हमें ये बहुत गंभीर विषय लगा, इसलिए आज हमने इस विषय पर एक वीडियो बनाया। दोस्तों, अपने अगले वीडियो में हम आपके सामने उपस्थित होंगे ज्योतिष से संबंधित एक नई जानकारी, एक नई वीडियो के साथ। यदि आपको हमारे चैनल में दी गई जानकारियां अच्छी लगती हों तो आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। नमस्कार दोस्तों।